तो कंडीशनल फर्मेटिंग करते हैं अगर हम इसमें बात करते हैं तो इसमें आते हैं तो यहां देखिए अपकी जो से वो मिल जाता है जैसे कि नॉट बिट्वीन इक कोल टू नॉट इक कोल टू गेंटर अब इसमें से कुछ भी कुछ सेलेक्ट कीजिए करने के बाद अपना फिगर आउट कीजिए और यहां फॉर्मेटिंग में जाके अपनी फॉर्मेटिंग दे लिए ठीक है यहां पर इसक आपको दीखेगा एस्विक टेक्स्ट टेक्स्ट में आपने बाहर लास क्लास प्रहाता सेल कंटैनिंग यहां पर आता है नॉट कंटैनिंग मतलब कि वह उसके अलावा कुछ भी हाईलाइट हो जाए विगेंबी स्टार्टिंग में नूम्बर हो तो हैरो जैसे कि माल दिज मिस्टर रवी और मिसीज मोना अब मुझे इसमें से हाइलाइट करने हैं किसको हाइलाइट करने हैं जो उनली मेल है मेल उनतो है तो हमसर करेंगे तो प्रोल्म का होगाज भी हालेट हो जाएगा ना कुछ और भी वर्ट हो सकते हैं मैं यहां देना चाहत। कि स्टार्टिंग में इम राइंगे और इसमें मिल क्या कर देंगे और फिर यहां से अपनी वैलू दीजिए यहां पर ओके करतें तो आपका देखिए हाइलाइट हो गया तो ऐसी चीज़े आप यहां कंडिशन फर्माटिंग के मोर रोल्स में कर सकते हैं तो सेल वैलू टेक्स देट ओक्रिंग होई है जो बाहर आपने उच किया है ब्लाइंग फालेट करते का नो ब्लाइंग फालेट करते का एरव करते हैं जैसे मेरे यहां मैंने यहां पर एनने दिखने के बाद यहां हमने इसको कहीं कहीं पर वैलू दे दिया अब मैं चाहता हूं कि जो वैलू जैना वही मेरा वीजवल हो और ब्लैंक ना विच्वल है इसको कंडिशनल फॉर्मेटिंग से ना करके फॉर्मुले से करते हैं इसके लिए हम यहां नियू रूल्स में जाएंगे या मोर रूल्स में और यहां फॉर्मेट ओली सेल कंटेंट में हम एर्र को स्रेक्ट करेंगे इसका बैक्ग्राउंड है इसकी फॉर्मुल को भी क्या करतेंगे हम वाइट कर देंगे वाइट में वाइट में पता चलेगा नहीं पता चलेगा तो इसका यूज्ज कर सकते हैं कहां पे इसके अलावा यहां डेटा वार वगरा भी है अब डेटा वार की बात करें तो यहां माल दिजिए कि हमने वार लगा दिया तो यह आपके सामने बार आएगे कि हम आइकन भी लगाएंगे तो आइकन भी आजाए लेकिन मैं करना चाहता हूं कि यहां कि यहां कि यहां कि यहां नहों कि बी कॉलन में होना चाहिए लेकिन यह कुलन में तो लेकिन हमें तो कुछ चाहिए तो हमने क्या क्या लिंग कर दिया लिंक करके नीचे तक ड्रैक करके और इसके ऊपर हमने बार अपलाएगी तो फाइदा क्या हुआ दो नमबर दिख रहा हो तो थुरा सबर करते हैं और जाते हैं मैंश में आने के बाद जो डेटा वाब लगाए उस पर डबल क्लिक करते हैं डबल क्लिक करने के बाद आपको दिखेगा शूवार उनली ओक एपलाइगे कि अब फिलिंग हो रही ऐसी ना कि हाँ इसी का बार इधा यहां पर दिया गया है कि अब इसी में अगर मालिश है कि मुझे आइकन चाहिए तो इसको सेलेक्ट किया हमने नीचे तक इसको ड्रैक कर दिया और इसमें हम आइकन का भी इस्तिमाल करें और आइकन में भी हम सेम मैनेज़ और यहां करतेंगे शो आईकनवाली कि तो आपका आईकन दीखेगा ना कि आपको वैलो कि इसका इस्तिमाल हम लोग कर सकते हैं ठीक है ठीक है और हम बात करने हैं छलिए आइकन की थोड़ी कि इसकोर ने और यहां को कि माले जिए कोई टेस्ट वगवर हुआ है उसकी स्कूर यहां पर दिये गया है और मुझे स्कूर को के करना है तो बोले से ग्रेट करना है तो उसके लिए तो हम जस्ट फॉर्मला इस्तिमाल करते हैं स्पाइब के में फॉर्म इंगे मतलब कि जो लिए दें शिक्स्ट यहे वह हमारा भाए है और यहां Steel्स ろ सब्सक्राइब करने के बाद हम आइकन में आते हैं और यह वाला इकन इस्तमाल करते हैं जिसमें तिक का निशान सुचक है आपके इसको हो जाएगा रीटेश का और एक्स हो जाएगा क्रॉस का लेकिन लगा तो दिया लेकिन मेरे इससे को भी ले टो नहीं किया न सर अपने इसांट कर रहा है अब उन्हें फुर्टीएट में एकस्परिसल मारक आ रहा है तो चाहिए हमें एक अठीक है तो हम आते हैं इसके मेंज़ूल पर जहांपर डबल क्लिक करके पार को खोल रही है और यहां परसेंटेज जो दिख रहा है इसके जगाँ पर करेंगे नबर कर दिए और यहां पर 60 में दे देते हैं यहां पर 40 Just तो 60 से उपर में डिक करनी चालाएगा 60 to 40 के बीच में आएगा 40 से नीचे हमारा यह आएगा ठीक है and okay and apply लेकि समझ में कैसे आएगा इसके लिए हमने लिख दिया इसमें आपको यह पूछ दिना है क्या है पूछ सकता है उसको समझ में आएगा तो उसको इद्रा थो ही पता है कि आपका जो केंडिशन फर्मेटिंग नंबर भर करता ब्लाइंग नहीं करता है तो यहां लीप करके तो अन्य आइकन पर क्लिक करते यह आपने 123 लिख दिया तो रिवर्स और कर सकते रिवर्स आइकन कर सकते है लेकिन मैं इसका आतना चाहता हूं कुछ और जैसे एफ मेरा है माइव मारा क्या है प्रआफिट और यहां पर हमेरा मंन इसकी है कि अपरिशन कम्यर्ट 9 नहीं लेकिन परॉ genommen को मैं चाहिता हूं कि इसका जिसका प्रोफिट ग्रेटर देन फाइवंड़ेड है उसका पूरा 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 रोह हाइलाइट कैसे करें देखिए ऐसी कंडिशन तो यहां पर है नहीं तो यहां पर हम यूज करेंगे अपना फर्वला तो कंडिशनल फॉर्मेटिंग के अंदर नीव पर जाएंगे और सबसे लास्ट में आएगा यूज फॉर्मल अब एक चीज़ आपने गौड किया होगा साइथ कि मैंने सिंगल सेल्स लेक्ट किया होगा लेकि इससे पहले जो भी हमने अप्लाई किया उसमें पूरी की पूरी कॉ क्या मैंने गलती किया विल्कुल गलती ने किया मैंने जान बूझ के ऐसा किया क्यों क्यों कि जब भी हम फॉर्मला अप्लाई करेंगे तो सिंगल सेल्स लेक्ट पूरा का पूरा एक एरिया नहीं करेंगा इसके का रीजन यह है क्योंकि हम कर रहे हैं कैल्कुलेट तो हमने क किया हमने लिखा है है तो अब यहां पर देखिए डॉलर साइन लग किया तो फिक्स कर दिया हटा देता हूं इसको नीचे फॉर्मेट पेस्पेस करेंगे तो इस टू आइटू को त्री फॉर फाइव ऐसे इंपीज होता है अब इसमें कॉलन को फ्रीज नहीं किया पीछे ना करें पीछ रिजने कि जब में लेफ ट्राइट लेफ्ट ट्राइट करू कॉपी फर्मेट पेस्ट करूँ तो एज फिक्स हो क्योंकि हमारा कॉलन फिक्स है ठीक है ओके किया अब यहां पे टेट का फॉर्मेटिंग अपला ही हो गया है तो इसको आप नॉर्मल जेनरल फॉर्मेट करें तो देख रहे हैं कि जहां जहां प्रॉफिट हमारा 500 से ऊपर है आप यहां पर देखिए आपका कलर हो चुका है तो इस तरह की चीज़ें कर सकते हैं चलिए और हम कुछ और एक्जामपल देते हैं अपने कंडिशन फॉर्मेटिंग के ऊपर तो यहां पे मेरे पास यहां पर सब्सक्राइब हो हैं अब हम चाहते हैं कोई भी टेक्स ना करें यहां तो हैसा होने से करते हैं कि चलिए करते हैं हुआ है तो आपको पता करना होगा कि सबसे पहले कि सेल के अंदर क्या टाइप कैसे बता चाहिए तो यहां पर हम करेंगे जांना है इज टैक्स टैक्स क्या करेगा अगर नंबर हुआ तो यहां पर पेस्ट कर दिया और यहां आमने अपनी फॉर्मेटिंग स्लेक्ट करने लें दैन ओके एन फॉर्मेट पेंटर से नीचे के तरह पेंट कर दिया अब जैसे कोई आधे इस फाइव अंडेज लिखे गा या कुछ टेक्स लिखेगा विल भी हाइलाइटेट इस तरह से माल लिजे कि मेरे पास कोई अब एकाउंट नंबर में माल लेख दिया यहां की नीचे विवन कर दिया है कि दोनों हाइलाइट हो रहा है कि चार कर दिया चार होगा चार को चोड़ दे वागी जितने हैं सारा हालाइट कर दे यहां पर दो लिखा ठीक है नीचे दो लिखा तो दोंदो को नहीं सिर्व एक दो को हालाइट करें को डूब्लिकेट कॉंध पता नहीं चलता है इसे पता चले कि नहीं यह इसा कुछ पता चले तो कैसे करें इसको हम मैनुवल नहीं कर पाएंगे न क्योंकि मैनुवल करना दिक्कत हुआईगे तो सबसे पहले हमको यह पता करना होगा कि यह नंबर डुब्लिकेट हुआ है क्योंतब़ करें कि हमारे पास काउंट इफ का इक फॉर्मूला है इसका काउंट इफ में हमने पूरी के पूरी रेंगे को सेलेक्ट करेंगे तो जम नीचे ड्रैग करेंगे तो बाकि भी तो तो मैं ऐसा कुछ करना है कि यहां जीरो देखे और यहां दीखे नीचे दीखे वान तीसरा आया तो त्री यहां पर त्री और इस तरह से इस नंबर हो एक ईपुटेटिक नंबर शो तो कि यहां थे हम घड़ा साथ फिर बटू करें अब अब ने एक लिए कि अड़ीटि नहीं किया एड़ी जैब कोई रेंच करते रहे ना तो उसमें आप देते रहे ना कि पूरा एक रेंच इस तरह से कि अपर नीचे करेंगे तो दूसरा वाला एटू इंक्रीज होगा पहला एटू फिक्स रहेगा तो यहां देखिए इसने क्या किया जहां लग रहा है वहां से उपर की तो यहां नीचे जो इसको नहीं कर रहा है वहां वहां से उपर कहांट करता है इससे एक सिक्वेंस आ जाता है कि 223 समझें अब इसी फॉर्मूला को हम यहां कि कंडिशनल फॉर्मेटिंग के नियू रूस के यूज फॉर्मूला में हम इसको पेस करते हैं हम बोल देंगे इसको कि ग्रेटर दैन वान एक से जब ज्यादा हो तो हाइलाइट करो और इसके लिए कोई कलर रेट बगर है जो भी द लगा दीजिए और फिर इसको नीचे के तरफ करें अब यहां पर एक और एक जांपल होता है कि मेरे पास बहुत साइब अब यहां पर आपको हर बार फॉर्मूले लगाना सूचना नहीं मेरे पास कुछ इस तरह के नंबर्स हैं जो आप देख पार हैं और यहां पर मैंने जाला होगा है सच अब यहां जहां जहां 50 और सब हालाइट हो तो बोलें कि सर्फ में यहां लगाँगा एक को फिर ड्रैक करूंगा नहीं नहीं देखिए आप पूरे एडिया को सेलेक कर लिजिए तो कि यहां अगर मैं इक्वल टू फिप्टी करूंगा तो सब हैलाइट क टूस्च सब्सक्राइब यहां पे किसी सेल का रिफटेंश को ऩुछ अगर फॉर्मूला पर कुम नहीं दे सकते हैं तो यहां पर देखें और अगर फुट्टी करते हो कि हो हर किसी का इंडिविजयुवल कल्कुलेशन समझें आप देखिए यहां पर मैं अगर 40 देता हूं तो आज आपने सीखा सिंपल से चीज़ें आप ने सीखा कि सबसे पहले सी सीखा कि आप जो है अपनी लगाई हुई किसी भी तरह की कंडीशनल फॉर्मेटिंग को एलिट कैसे करें है उसके बाद हमने बताये के जो चीज यहां नहीं दी गई है उसको आप फॉर को मिलें जैसे की बिट्वीन नौट उट उन्ट इक्वल टू टू करतें के लावा बी यन वीट एंड वी एंड भी ठीक है उसके बाद हमने बताया कि formula आप कैसे लगाएंगे और सबस्क्राइब बात कि मैं condition कहीं apply करना चाहता हूं और highlight कहीं और करना चाहता हूं कुछ formula की example बहुत सारे हो सकते हैं रीजन क्या है रीजन ने है कि हमने अभी तक फॉर्मिले को बहाने है कि समझ गया है तो कंडिशन फॉर्मेटिंग की जो क्लास थ्री है वह हम आपको बताएंगे जब फॉर्मूला बढ़ेंगे तोटल तीन क्लास होती है पहली क्लास होती है क्या है तो आपको कुछ रिपोर्ट दिख रहा है आप आप शुच लगा लगाए चार्ट नहीं लगा अगी तो पिर्येट दिया कि टाक्स वर्ण इस तारीक के स्टार्ट हुआ इस तारीक को खतम के लिए इस सब और कंडिशनल फॉर्मेटिंग में लगाए गया है वड़े वड़े फॉर्मॉले तो अभी हमने फॉर्मॉला पढ़ा नहीं है तो हो सकता कुछ फॉर्मॉला आपको आता हो कुछ ना आता हो तो फिलहाल इसको हम करते हैं फॉल्ड ठीक है और जब फॉर्मॉला पढ़ेंगे तो कंडिशनल फॉर्मेटिंग को अच्छे से बढ़ाएंगे अब आपके सामने आता है सवाल को कि हमने बहुत सारे शीट बताई सबसे पहले तो जो मैंने आपको बताया है उसकी करनी है प्रैक्टिश करने के बाद आपको डेटा दिया गया है यह आपने तरब सभी डेट करके मुझे तक्रीवन तस कंडीशन फॉर्मेटिंग की तरीकी एक्जामपल आपको करके देने हैं अब क्या हो सकता है तरीकी एक्जामपल यह हम आपको अभी नहीं बता रहें आप जो है अपने दिमाग लगाए और मुझे बनाए रीचिए